Five four three two one. Education loan Delhi सरकार की महत्वाकांक्षी योजनाओं में थी। सरकार ने हायर एजुकेशन में लोन देने के लिए अपनी योजना को अमली जामा पहनाने के लिए सितंबर 2015 में higher education and skill development guarantee scheme की घोषणा भी की। हालाँकि उपराज्यपाल और दिल्ली सरकार के बीच खींचतान में यह योजना दो साल तक फंसी रही। बाद में अक्टूबर 2017 में इसे एलजी की मंजूरी मिल गई। इस योजना के तहत दिल्ली सरकार उन बच्चों को पढ़ने के लिए लोन की गारंटी देगी जो दसवीं या बारहवीं के बाद कोई प्रोफेशनल डिप्लोमा या डिग्री या स्किल डेवलपमेंट से संबंधित कोर्स करना चाहते हैं। इसमें स्टूडेंट्स को किसी तरह की अतिरिक्त या मार्जिन रकम देने की भी जरूरत नहीं होगी। वहीं इसके लिए 30 करोड़ रुपए की राशि का आवंटन कर एक फंड बनाया गया है, जिसे higher education and skill development credit guarantee fund नाम दिया गया है। शुरुआत में इस फंड का इस्तेमाल उचित गारंटी देने के लिए किया जाएगा। इस फंड की देखभाल के लिए Delhi higher education and skill development credit guarantee fund trust बनाया गया है। यह ट्रस्ट स्टूडेंट को एजुकेशन लोन दिलाने के लिए बैंकों या वित्तीय संस्थानों को गारंटी देगा। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री व शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया ने बताया कि एजुकेशन लोन के लिए छात्र और उनके अभिभावक बैंकों के चक्कर काटते रहते हैं। उन्हें अपनी संपत्ति गिरवी रखने के लिए कहा जाता है जो उनके पास नहीं होती। इस योजना से ऐसे छात्रों और अभिभावकों की परेशानी दूर होगी। सरकार का मकसद है कि तकनीकी और उच्च शिक्षा की राह में पैसा बाधा न बने। इसके तहत वे सभी छात्र जिन्होंने बारहवीं कक्षा दिल्ली से पास की है, वे 10 लाख रुपए तक का एजुकेशन लोन बिना किसी गारंटी के ले सकते हैं। लोन दिल्ली से बाहर पढ़ाई के लिए भी लिया जा सकता है। गारंटी सरकार देगी, यानी कुछ भी गिरवी रखने या किसी दूसरी गारंटी की जरूरत नहीं है।
दिल्ली में कार्यरत दिल्ली सरकार के कर्मचारी अधिकारियों के बच्चे भी इस स्कीम के तहत लोन के लिए योग्य हैं। लोन लेने के लिए छात्रों की उम्र सीमा पर कोई पाबंदी नहीं है। बैंक के बेस रेट से दो परसेंट ऊपर की ब्याज दर पर यह लोन लिया जा सकता है। इसे पंद्रह साल की ईएमआई में चुकाना होगा। एजुकेशन लोन लेने वालों की संख्या में कमी और बढ़ते एनपीए का सबसे बड़ा कारण इंजीनियरिंग और मैनेजमेंट डिग्री धारकों की बेरोजगारी है। लोन नहीं चुकाने वाले ज्यादातर छात्रों ने इंजीनियरिंग या मैनेजमेंट की पढ़ाई की है। पढ़ाई खत्म होने के बाद नौकरी नहीं मिलने या बेहद मामूली तनख्वाह की नौकरी के कारण वे ईएमआई का भुगतान करने में सक्षम नहीं हैं। इन छात्रों में से ज्यादातर ने चार लाख रुपए से कम का लोन लिया है। केंद्रीय ब्याज सब्सिडी योजना के तहत जुटाए गए आंकड़ों से पता चलता है कि लोन लेने वाले छात्रों की कुल संख्या का करीब अट्ठासी फीसदी चार लाख रुपए तक का लोन लेते हैं। अस्सी फीसदी लोन अंडर ग्रेजुएट पाठ्यक्रमों के लिए लिया जाता है। करीब उनहत्तर फीसदी लोन इंजीनियरिंग और मैनेजमेंट की पढ़ाई के लिए जाते हैं। उनमें से भी इकसठ फीसदी से ज्यादा छात्र इंजीनियरिंग के हैं। यही कारण है कि देश में प्रोफेशनल डिग्री धारकों की संख्या जिस तेजी से बढ़ रही है, उसी अनुपात में बेरोजगार और डिफॉल्टर भी बढ़ते जा रहे हैं। All India Gramin Bank Officers Organisation AIGBOO के महासचिव आर के गौतम ने बताया कि लोन लेने वालों की संख्या में कमी और डिफॉल्टरों का बढ़ना चिंता का विषय है। वे इसका कारण उन संस्थाओं को मानते हैं जिनकी गुणवत्ता अच्छी नहीं है।